खबर है सुल्टानपुर से सुल्टानपुर में पकड़ा गया चोरो का गिरो आपको बतादे कि सुल्टानपुर में पुलिस ने बड़ी काम्याबी हासिल कर दिया सुल्टानपुर में चोरो का गिरो को पुलिस ने परदफास कर दिया है आपको बता टी कि 17 घटनों को अंजाम दे चुके हैं सल्तानपूर में एसोजी टीम चोरो का गैंग को पुलिस ने गिर सामिला है महीला समें 4 चोरों का अब तक 17 चोरी की वारदातों को अंजाम दिया है इनके पास से पौने 3 किलो चांदी 200 ग्राम सोने के गहने वह 27,000 रुपए एस बरामत किये हैं आपको बता दे कि ये सुल्टानपुर से कबर है जिले के एस पी डाक्टर विपिन कुमार मिस ने बताया कि परभारी निरिश्चक दोस्पूर परभारी निरिश्चक मोतिका प्रुवा एसोजी की सैयोग पुलिस टीम ने बड़ाहूली तिराहे के पास से 3 आरोपी को गिरफ्तार किया है उस्तास करने पर बताया आरोपीयों ने कि हम लोग चोरी की घटनाओं को अंजाम देते हैं जो सामान मिलता है उसको बेच देते हैं तता उससे जो पैसा मिलता है आपस में बाट लेते हैं आपको बताया कि पुलिस ने जिन 4 चोरों को गिरफ्तार किया है उससे जोधना मोतिगरपुर के होई है इन पर अखान नकर दो है काधिपूर में मोतिगरपूर में 5 जैसिssen पूर में दो दोजपूर में 8 केस दर्ज है सुल्तांपूर शेक है सुल्थांपूर से खबर हnty सुल्था जोग बड़ा होग गाले हैं पुलिस ने नकवजनी की खुल 17 घटनाओं का अनावरण किया गया है जिसमें से चार अभ्यूप्त गरफतार किये गये हैं और इनके कवजे से 2 किलो 750 ग्राम चांदी के अभूशन तथा सोने के 253 ग्राम के अभूशन और 27,000 रुपए नकवज़ पराबत गया है इस घटना में चार अभ्यूप्त जीत बहादूर प्रजापती, अभिशेक पुरुफ अगलेस, सीतला प्रशार और उसकी पत्नी सुंदरावती को गरफतार किया गया है इन अवयुक्तों की मोडर सापरिंडी ये थे कि ये रात में लवग दोड़ाई वज़े के आस पास निकलते थे और जिन घरों के बाहर लोग सो रहे होते थे उनको निशाना बनाते थे ये धीरे से घर में घुचते थे और अब मोटर साइकले अब एक आदमी लेकर इनकी चला जाता था चोरी करने के बाद से ये सामान लेकर एक गेड़ किलोमेटर आगे तक पैर अभर भी आते थे वहां से फिर अपने साथी को बुलाते थे और उनके साथ बढ़े जाकर अपने घर पहुचते थे जो सुनार है वह इनके चोरी के सारे सामानों को गलाने का खरीदने का बेचने का काम करता था उसके कब्जे से सारी चीज़ें ये परामद हुई है और आज इस कटना का चीज़ें पह?"